जय हिंद दोस्तों, welcome T9 school. दोस्तों crypto currencies के बैन को लेकर या फिर आप कह सकते हैं कि crypto इंडस्ट्रीज को लेकर प्रधानमंत्री Modi and finance minister Nirmala Sitharaman की तरफ से अब जो लेटेस्ट अपडेट आ रहे हैं वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त हैं। इसके बारे में यहां पर बात करेंगे। साथ ही RBI का जो नया बयान आया crypto currencies के बैन को लेकर, उसके बाद सरकार का क्या फैसला आया इसके बारे में यहां पर बात करेंगे। फिलहाल crypto currencies को लेकर बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए। अगर आप crypto फील्ड में इन्वॉल्व हैं, crypto आपने होल्ड किया हुआ है, crypto में ट्रेड करते हैं या आने वाले समय में crypto currencies में एक बड़ा या छोटा इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं, तो दोस्तों यहां पर जो मैं आपको बताने वाला हूं crypto currencies के बारे में वो आपको बहुत काम आने वाला है। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर लें ताकि डेली बेस पर लेटेस्ट crypto currencies का अपडेट यहां पर हम आपको देते रहे। तो दोस्तों सबसे पहले जैसा कि हमें पता ही है कि रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास और फॉर्मर जो गवर्नर हैं RBI के, वो दोनों ही इस बात से बेहद अपोजिट हैं कि crypto currencies को लीगलाइज घोषित किया जाए। ये लोग लगातार काफी लंबे समय से इस बात को बोलते आ रहे हैं और हर संभव कोशिश कर रहे हैं कि crypto currencies को किसी तरह से बैन कर दिया जाए। हालांकि RBI के गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने खुद ये माना है कि बिटकॉइन का प्राइस बहुत ही जल्दी $1 लाख को क्रॉस करेगा, लेकिन दोस्तों क्योंकि crypto currencies के चलते रहने से बैंक्स का भारी नुकसान है, इसलिए इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के जितने भी बैंकिंग संगठन हैं या दोस्तों वहां के सेंट्रल बैंक है, वो सभी crypto currencies को बैन करने की लगातार कोशिश में थे। और इंडिया में तो दोस्तों जितनी भी एक्सचेंज थी उन सभी पर बैंक से लेन देन बंद कर दिए गए थे, जिसके बावजूद भी भारत में crypto currencies का मार्केट बहुत ही तेजी के साथ बढ़ा और बैंक्स इसमें कुछ भी ना कर पाए। लेकिन दोस्तों इसी को देखते हुए जो नया बयान आया उसके अकॉर्डिंग निर्मला सीतारमन हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं प्रधानमंत्री मोदी, इन दोनों ने ही crypto currencies को लेकर कुछ बड़े अपडेट दिए हैं। प्रधानमंत्री मोदी के अलावा पहले जो निर्मला सीतारमन जी का अपडेट है उसमें साफ साफ निर्मला सीतारमन जी ने अपडेट दिया है कि crypto currencies एक फ्यूचरिस्टिक थिंग है और इसे बैन करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और दोस्तों साथ ही उन्होंने यह भी संकेत दिए हैं कि क्या भारत को एल साल्वाडोर के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहिए। एल साल्वाडोर के रास्ते पर आगे बढ़ने का मतलब है कि बिटकॉइन को पूरी तरह से इंडिया में लीगलाइज घोषित कर दिया जाए। और दोस्तों ऐसा ही सरकार यहां पर कुछ काम करने की कोशिश भी कर रही है। तो दोस्तों निर्मला सीतारमन हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने जो यहां पर संकेत दिए हैं वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त हैं और इसे देखते हुए भारत में crypto currencies को बहुत ही जल्दी पूरी तरह से लीगलाइज किया जा सकता है। अगला जो अपडेट आया है खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यहां पर कहा है, Indian prime minister Narendra Modi says crypto currencies should empower democracy. बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्होंने बोला है कि crypto currencies और सोशल मीडिया को एक श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया है और उन्होंने बोला है कि crypto currencies डेमोक्रेसी को एम्पावर करने का काम करेंगी, यानी डेमोक्रेसी को मजबूत करेंगी, यानी एक विशेष कंट्री को बहुत ही मजबूती, उसके फाइनेंशियल जो सेक्टर है उन्हें काफी मजबूती crypto currencies दे सकती है। Indian prime minister Narendra Modi said that the emerging technology such as crypto currencies should be used to empower democracy, यानी जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज है, जो हमारी ब्लॉकचेन है, जो crypto currencies हैं, उन्हें एक डेमोक्रेसी को एम्पावर यानी मजबूत करने का काम करना चाहिए। और इससे पहले आपने सुना ही होगा कि ब्लॉकचेन को प्रधानमंत्री मोदी बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं।
दोस्तों अगर आपको अभी भी ये आइडिया नहीं है या अभी भी आपको कोई इस चीज को लेकर बहका रहा है कि crypto currencies ब्लॉकचेन नहीं है, तो दोस्तों ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ब्लॉकचेन और crypto करेंसी ये दोनों कहीं ना कहीं एक ही सिक्के का पहलू हैं। और अगर ब्लॉकचेन आगे बढ़ेगा तो crypto currencies ना बढ़े ऐसा नहीं हो सकता। अगर crypto currencies को बैन कर दिया जाएगा तो ब्लॉकचेन अपने आप ही बैन हो जाएगा। इस बात को आपको यहां पर समझना होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने इस बार पहले तो वो ब्लॉकचेन को प्रमोट करते आ रहे थे, लेकिन इस बार उन्होंने साफ साफ crypto currencies को प्रमोट किया है। और दोस्तों ये एक बहुत ही बड़ी बात है। और दोस्तों अब आपको समझ आ गया होगा कि इंडिया में crypto currencies के बैन होने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता, बल्कि इंडिया इसे पूरी तरह से रेगुलराइज करके आने वाले समय में crypto currencies की जो धूम मचेगी दुनिया में वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त होगी। और जिस तरह से दोस्तों शेयर मार्केटिंग में लोगों ने पिछले 15-20 सालों में अच्छा पैसा कमाया, क्योंकि 15 से 20 सालों पहले शेयर की वैल्यू काफी कम हुआ करती थी किसी भी कंपनीज के, उसी तरह से आज की डेट में जो crypto currencies की वैल्यू बेहद कम है वो दोस्तों आने वाले 10 से 15 सालों में क्या होगी आप इस बात का अंदाजा भी नहीं लगा सकते। दोस्तों इसी स्टेटमेंट्स को देखते हुए निर्मला सीतारमन और प्रधानमंत्री मोदी के देश का एक बड़ा bank Kotak Mahindra bank becomes the first major bank to open doors to crypto trading. Crypto trading के डोर्स खोलने वाला कोटक महिंद्रा बैंक पहला बैंक इस समय पर भारत का बन चुका है। यानी जो बैंक्स पूरी तरह से दरवाजे बंद कर दिए गए थे, वजीरएक्स या किसी भी दूसरी एक्सचेंज पर बैंक ने लेन देन बिल्कुल मना कर दिया था crypto currencies में, अब वो दरवाजे फिर से खुल गए हैं। और यहां पर दोस्तों आप बैंकिंग सिस्टम लगातार सपोर्ट करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि बैंकिंग सिस्टम को इस बारे में पता चल चुका है कि इंडिया में crypto currencies बैन तो होगा नहीं, और भले ही बैंक यहां पर सीधा लेन देन ना करें crypto में, लेकिन फिर भी फाइनली बैंक्स को ये करना तो पड़ेगा ही। तो इस सबको देखते हुए एक बड़ा बैंक कोटक महिंद्रा बैंक सामने आया और उसने वजीरएक्स पर अपना अकाउंट खुलवा दिया और यहां पर crypto ट्रेडिंग के लिए अपने दरवाजे खोल दिए, जो हम सब के लिए बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों। इसके बारे में आप बिलीव भी नहीं कर सकते। और दोस्तों इसी के साथ साथ crypto currencies में आने वाले समय में अगर आपको एक बड़ी अर्निंग करनी है तो मैं आपको बता दूं crypto currencies की बेस्ट टेक्नोलॉजीज का सहारा उसके लिए आपको यहां पर लेना पड़ेगा। और ऐसी ही एक टेक्नोलॉजीज के बारे में मैं यहां पर आपको बता रहा हूं, जिन लोगों ने अप्रैल मई में इस टेक्नोलॉजीज के बारे में शुरू कर दिया था काम, जिन लोगों को मैंने खुद से यहां पर बताया था, उन लोगों की जुलाई तक आते आते अर्निंग काफी अच्छी हो गई थी, जैसे 1000 से $1200 डेली बेसिस पर। और दोस्तों जुलाई के लास्ट वीक में आते आते ये अर्निंग $3000 से $4000 डेली बेसिस तक थी। दोस्तों जुलाई के बाद आता है अगस्त, अगस्त में डेली बेसिस की अर्निंग 4000 से $6000 फर्स्ट वीक में और लास्ट वीक में $8000 के आसपास डेली बेसिस तक पहुंच चुकी थी। वहीं पर दोस्तों सितंबर की बात करें तो फर्स्ट वीक में $14,000 डेली बेसिस पर और सितंबर के सेकंड वीक में $20,000 डेली बेसिस पर। वहीं पर अक्टूबर में $10,000 से $20,000 के बीच डेली बेसिस पर और 1 नवंबर की अर्निंग तो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त थी। इसी तरह से दोस्तों crypto currencies में बहुत सारे लोग 100 ऑफ स्क्रीनशॉट्स मेरे पास डेली बेसिस पर आते हैं, जिसमें लोग बहुत अच्छी अर्निंग crypto currencies की इस बेस्ट टेक्नोलॉजीज का यूज करके कर रहे हैं। अगर आपको भी crypto currencies की इस बेस्ट टेक्नोलॉजीज का यूज करके, जिसके बारे में अभी बहुत ही कम लोग जानते हैं, जब आने वाले 1 से 1.5 साल में ज्यादातर लोग इस टेक्नोलॉजीज के बारे में जान जाएंगे तब यहां पर भी अर्निंग करना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इस समय पर आपको अगर बड़ी अर्निंग crypto currencies में छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट से शुरू करके करनी है तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Telegram Channel का लिंक दे दिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक है, वो ज्वाइन करें। Telegram Channel का लिंक ज्वाइन करने के बाद वहां पर आपको एक लेटेस्ट मैसेज मिलेगा, sign up with Binance auto trading. उस लिंक पर क्लिक करके Signup कर लीजिएगा binance auto trading के साथ। Signup करने के बाद दोस्तों इसी मैसेज के ऊपर की तरफ Telegram Channel में ही आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें पूरी डिटेल दी गई है कि इसे एक्टिवेट कैसे करना है और ये काम कैसे करेगा। वो वीडियो देखने के बाद इसे एक्टिवेट कर लें और यहां से आपकी binance auto trading की जर्नी शुरू होगी, जिसमें डेली बेसिस पर एक अच्छा खासा अमाउंट crypto currencies में आप इस समय पर अर्न कर सकते हैं। और इस तरह से दोस्तों ये टेक्नोलॉजीज आपको एक बहुत बड़ा अमाउंट कमा के दे सकती है आने वाले कुछ मंथ्स के अंदर। तो दोस्तों जबरदस्त ये टेक्नोलॉजी है, इस टेक्नोलॉजीज का लाभ जरूर उठाएं उससे पहले कि यहाँ पर ज्यादा कंपटीशन बढ़ जाए। Thank you दोस्तों, all the very best. Channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और crypto currencies में धड़ल्ले से ट्रेडिंग करें, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों इंडिया में इसका स्कोप आने वाले समय में बहुत तेजी के साथ बढ़ने वाला है। Thank you.